Hello students, A S K classes के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। स्टूडेंट्स, फाइनली आपके सामने है एक मॉडल क्वेश्चन पेपर जिसका कि सेट वन यहाँ पे आप देख रहे हैं। ये कक्षा 11 का chemistry के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए मॉडल पेपर बनाया गया है। इसमें आपके क्वार्टरली का यानी कि त्रैमासिक का जो भी सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग ही इसको तैयार किया गया है, यानी कि आपके सिलेबस में जो जो यूनिट्स आ रही हैं तो उनमें से ही इसके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस और जो क्वेश्चन आंसर्स हैं उन सबको यहाँ पे बनाया गया है, ताकि आपके एग्ज़ाम में आप मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस को अच्छे से तैयार कर सकें, उनकी अच्छे से प्रैक्टिस कर सकें और वो किसी भी तरीके से आपके एग्ज़ाम में छूटने ना पाएँ। तो इसके अलावा भी आपको परीक्षा अध्ययन और परीक्षा बोध में जो भी और क्वेश्चन आंसर्स आपको दिख रहे हैं जो पिछले सालों में पूछे गए हैं और रिपीट हुए हैं, उनको आप छोड़ के मत जाइए, अपनी तैयारी बुक से भी आप एक बार अच्छे से कर लीजिए। तो यहाँ पर वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें, साथ में यदि चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। यदि इसका पीडीएफ डाउनलोड करने में आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे देखेंगे question number one. Question number one में क्या पूछा गया है यहाँ पे कि आपको सही विकल्प को चुनकर लिखना है। तो पहला है यहाँ पे चुंबकीय क्वांटम संख्या संबंधित है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा अभिविन्यास से। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेकंड है उच्चतम तरंग दैर्घ्य वाला विकिरण है, तो इसका आंसर यहाँ पे हो जाएगा रेडियो तरंग। रेडियो तरंग का जो तरंग दैर्घ्य होता है वो सबसे ज़्यादा अधिकतम होता है। फिर समस्थानिकों में इनकी संख्या समान होती है, तो समस्थानिकों के अंदर प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की संख्या समान होती है। तो ये कंफ्यूज करने के लिए इन्होंने इलेक्ट्रॉन नहीं दिया, सिर्फ प्रोटॉन दे दिया, तो आप यहाँ पे इसको नहीं टिक करना, आपको क्या करना है, सिर्फ प्रोटॉन दिया है तो सिर्फ प्रोटॉन पे टिक कर दें। फिर है क्वेश्चन नंबर फोर, एक तत्व का परमाणु क्रमांक 11 है, इसके ऑक्साइड की प्रकृति होगी। तो देखिए परमाणु क्रमांक जो 11 है वो किसका होता है, आपको पता ही होगा, सोडियम का। तो इसके जो ऑक्साइड है उसकी प्रकृति कैसी होगी, क्षारीय होगी। ठीक है, उसके बाद प्रश्न क्रमांक पाँच, वर्ग में ऊपर से नीचे जाने पर कौन सा गुण सदैव बढ़ता है, तो इसका आंसर हो जाएगा परमाणु त्रिज्या। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर छः, बंध कोण बढ़ाने से द्विध्रुव आघूर्ण का मान, तो यहाँ पे क्या है, बढ़ता है।
ठीक है, उसके बाद फिर है क्वेश्चन नंबर सेवन। लेकिन एक बात और है कि जब बंधन कोण को घटाएंगे तब भी बंध, यहाँ पे द्विध्रुव आघूर्ण बढ़ता है, तो ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, इसलिए इसका कंसेप्ट आप थोड़ा सा क्लियर करके ही जाएं क्योंकि इसका अपोजिट ही पूछा जा सकता है। फिर है हाइड्रोजन का जलना है, तो हाइड्रोजन का जलना एक अपचयन अभिक्रिया है। तो यहाँ पे आपके जो विकल्प हैं वो समाप्त होते हैं। अब आ जाते हैं हम आपको रिक्त स्थान की पूर्ति यहाँ पे करना है क्वेश्चन नंबर दो में। तो पहला है ऑक्सीकरण में किसी तत्व की ऑक्सीकरण अवस्था, तो क्या होगा यहाँ पे जो संयुक्त तत्व है ना उनका यहाँ नहीं पता, लेकिन असंयुक्त तत्व जो हैं उनकी ज़ीरो होती है, और जो संयुक्त तत्व हैं I think उनका प्लस टू होगा, लेकिन उसका आप देख लीजिए। बाकी असंयुक्त तत्व की जो ऑक्सीकरण संख्या है वो कितनी होगी, शून्य होगी। फिर उसके बाद दूसरा है सबसे प्रबल अपचायक तत्व खाली स्थान है, तो इसका हो जाएगा यहाँ पे लिथियम। लिथियम जो है वो सबसे प्रबल अपचायक तत्व है। फिर है तीसरा, बेंजोइक अम्ल को खाली स्थान के द्वारा शुद्ध किया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा जल से पुनः क्रिस्टलीकरण द्वारा, जल से पुनः क्रिस्टलीकरण के द्वारा इसे शुद्ध किया जाता है। ठीक है, उसके बाद फिर है अगला, अगले में क्या पूछा गया है क्वेश्चन नंबर फोर में, कार्बन मोनोऑक्साइड में कार्बन की संयोजकता कितनी है, तो यहाँ पर है दो। फिर है आवर्त में, यहाँ दाएं से बाएं, बाएं नहीं है, यहाँ पे है बाएं से दाएं, ठीक है, यहाँ बाएं हो जाएगा, ये गलत है तो यहाँ बाएं कर लीजिए। तो बाएं से दाएं जाने पर सामान्यतः आयनन ऊर्जा में क्या होती है, तो यहाँ पे वृद्धि होती है। ठीक है, ये हो गया आपका
पांच खाली स्थान। उसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे और देखेंगे छठवां खाली स्थान। तो ये छठवें में है प्रथम तथा द्वितीय समूह के तत्व क्या कहलाते हैं, तो ये कहलाते हैं एस ब्लॉक के तत्व। फिर है सातवां, परमाणु का नाभिकीय मॉडल किसने प्रस्तुत किया, तो ये किया था अर्नेस्ट रदरफोर्ड ने। तो आप रदरफोर्ड लिख सकते हैं, रदरफोर्ड ने। ठीक है, तो ये इन्होंने किया था नाभिकीय मॉडल प्रस्तुत,
रदर रदरफोर्ड। ठीक है, उसके बाद फिर आगे बढ़ेंगे, देखेंगे question number three. Question number three में क्या पूछा है, सही जोड़ी आपको बनाना है। तो उत्कृष्ट गैस कौन सी, उत्कृष्ट गैस है नियॉन। हीरे की संरचना, हीरे की संरचना है वो है त्रिविमीय जालक संरचना हीरे की होती है। ठीक है, उसके बाद हैलोजन, तो हैलोजन कौन सा है गैस, हैलोजन गैस है क्लोरीन। फिर सी एच फोर, तो सी एच फोर जो है
उसमें होता है एस पी थ्री संकरण, ठीक है। उसके बाद फिर D two O, D two O क्या है? तो भारी जल को डी टू ओ कहा जाता है। फिर क्षार धातु है पोटेशियम, और उसके बाद है C O plus H two का मिश्रण, तो ये होगी जल गैस। तो ये आपकी यहाँ पे सही जोड़ी भी कंप्लीट हो गई। अब उसके बाद आते हैं हम एक वाक्य में आपको उत्तर देना है। तो यहाँ पे पहला प्रश्न है, इलेक्ट्रॉन ग्रहण एंथैल्पी को किसमें मापा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा के जे पर मोल, ठीक है। उसके बाद फिर सेकंड क्वेश्चन है कि इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? तो इसका आंसर हो जाएगा जे जे थॉमसन, ठीक है। जे जे थॉमसन ने इलेक्ट्रॉन की खोज की थी, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। अब उसके बाद है क्वेश्चन नंबर थ्री, बंध लंबाई को नापने की इकाई, तो ये हो जाएगा पिकोमीटर या फिर एंगस्ट्रॉन्ग, ठीक है। ये होता है बंध लंबाई को नापने की इकाई। फिर है चौथा S P three D two संकरण में अणु की त्रिज्या कैसी होती है? अणु की सॉरी ज्यामिति कैसी होती है? तो ज्यामिति कैसी होती है? अष्टफलकीय। कैसी हो जाएगी? अष्टफलकीय होती है, ठीक है, अष्टफलकीय यहाँ पे हो जाएगा। फिर पांचवा है, आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर विद्युत ऋणात्मकता पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो विद्युत ऋणात्मकता कैसी होती है? विद्युत ऋणात्मकता इसकी बढ़ती है, ठीक है, बढ़ती है। उसके बाद फिर हम देखेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर आपका सिक्स्थ, यहाँ पे क्या दिया हुआ है? एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम एवं मैग्नीशियम में आयनन एंथैल्पी किसमें अधिक होगी? तो एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम में से यहाँ पूछा गया है। तो एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम में से किसकी आयनन एंथैल्पी ज़्यादा होगी? तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मैग्नीशियम। मैग्नीशियम की आयनन एंथैल्पी ज़्यादा होगी, ठीक है। तो मैं यहाँ लिख नहीं रही हूँ, आप इसका आंसर हो जाएगा एम जी की जो आयनन एंथैल्पी वो ज़्यादा होगी। फिर है नाइट्रोजन अणु में बंधन क्रम का मान कितना होगा? तो इसका होगा तीन बंधन, मतलब तीन त्रिबंध बनेगा इसमें, जिसमें कि एक सिग्मा बंध होगा और साथ में दो इसमें पाई बंध होंगे। दो कितने बाई, दो कौन से बंध होंगे? दो पाई बंध होंगे। तो एक सिग्मा और दो पाई बंध यहाँ पे बनेंगे। तो ये था आपका जो मॉडल पेपर का जो फर्स्ट सेट था, उसका जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस थे वो मैंने सारे कवर करवा दिए हैं। तो नेक्स्ट पार्ट का वेट कीजिए, इनको अच्छे से रिवाइज कर लीजिए। नेक्स्ट पार्ट में मैं सारे क्वेश्चन आंसर्स को आपको एक बार में ही कवर करवा दूंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। Thanks for watching this video.
हेलो स्टूडेंट्स, ASK Classes के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप देख रहे हैं एक अभ्यास प्रश्न पत्र जिसका कि सेट क्रमांक एक के जो प्रश्नोत्तर है वो हम इस वीडियो में देखेंगे। ये कक्षा 11 का रसायन शास्त्र विषय का अभ्यास प्रश्न पत्र है। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बात बोलना चाहूँगी कि जैसा कि आप सभी स्टूडेंट्स के कमेंट आए कि इस पेपर से या मॉडल पेपर ये जो दिए जाते हैं उनसे कोई क्वेश्चन नहीं आता है, या फिर इस में जो भी क्वेश्चंस हैं वो एग्ज़ाम में नहीं आएँगे। तो देखिए, मैं आपको यहाँ पे एक बात क्लियर करना चाहती हूँ कि चाहे वो middle_education हो चाहे ASK Classes हो, शायद आपने ये जो निर्देश के अंदर जो पॉइंट्स दिए हुए हैं वो आपने यहाँ बाकायदा नहीं पढ़े। तो यदि आप देखें तो हाईलाइटेड उसमें ये जो पॉइंट है वो हर एक वीडियो में आपको मिलेगा कि ये जो है मॉडल पेपर वो अभ्यास और शिक्षण उद्देश्यों के लिए बनाया गया और साथ में इसका जो आपका रियल जो एग्ज़ाम है, ठीक है, उससे इसका कोई भी संबंध नहीं है। जिस प्रकार से परीक्षा अध्ययन और परीक्षा बोध के शुरुआत में आपको जो प्रैक्टिस सेट यहाँ पे प्रोवाइड कराए जाते हैं, उसी प्रकार से यहाँ भी आपको ये एक प्रैक्टिस सेट के रूप में ही प्रोवाइड कराया जा रहा है। इन सभी का उद्देश्य ये है कि जो प्रश्न बार-बार रिपीट हुए हैं, जो प्रश्न इस साल के अकॉर्डिंग सिलेबस के हिसाब से जो इम्पोर्टेंट लग रहे हैं, उन प्रश्नों को मॉडल पेपर में या प्रैक्टिस सेट में डाला जाए। तो इसलिए आपका सीधा सा एक ही उद्देश्य होना चाहिए कि आपको आपकी तैयारी पूरी करना है। उसके अलावा आपको इन प्रश्नों को ज़रूर देख के जाना है क्योंकि ये जो है वो आपके इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो कि आपकी त्रैमासिक परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण हमें दिखाई दिए, इसलिए हमने इनको मॉडल पेपर में रखा है। लेकिन कोई क्लेम या कोई दावा नहीं है कि यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं, तो इसलिए आप किसी भी प्रकार से भ्रमित ना हो। यदि आपने अपनी तैयारी अच्छे से नहीं की है तो जल्दी से आप फटाफट 2-3 घंटे यदि हैं अभी भी आपके पास तो उनमें आप फटाफट रिवीजन के तौर पे एक बार पढ़ ज़रूर लीजिए, ताकि यदि कोई प्रश्न आता है तो आप एटलीस्ट उसमें कुछ लिख पाएँ। क्योंकि कई स्टूडेंट्स के ऐसे मैसेज आए कि मैंने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है, तो ये तो बहुत ही गलत बात है, बहुत ही डिसअपॉइंटेड आप एक तरीके से कर चुके हैं ऐसा कह के। तो इसलिए मैं आपको यही बोलूँगी कि यदि आप मॉडल सेट के भरोसे हैं तो ये आपका कुछ भी नहीं कर देगा पेपर में। इवन कुछ भी कहीं से भी आप कोई भी प्रकार के पेपर जो यूट्यूब पर डाले जा रहे हैं, यदि आप वो पढ़ के जा रहे हैं तो आपका ऑब्वियस है कि आपका पेपर अच्छा नहीं जाएगा, क्योंकि आपने उस पोर्शन को कवर ही नहीं किया जो आपके सिलेबस में आ रहा है। तो सिलेबस में जो जो पोर्शन आ रहा है तो उस हिसाब से आप उन सारी यूनिट को कंप्लीट एक बार ज़रूर करिए। जो क्वेश्चन आपकी परीक्षा बोर्ड परीक्षा अध्ययन या फिर आपकी बुक से भी आपको, जैसे आप कहीं भी कोचिंग या स्कूल में तो आपको इम्पॉर्टेंट जो भी क्वेश्चंस बताए गए हैं तो वो सारे क्वेश्चंस आपको करके ही जाना है। तो यहाँ पे मैं इस मॉडल पेपर के आपको क्वेश्चंस बताने वाली हूँ। तो यहाँ पे हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि मॉडल पेपर में कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं, क्योंकि टाइम की शॉर्टेज है और तीन-तीन सब्जेक्ट का कल इलेवंथ क्लास का पेपर है, इसकी वजह से मैं यहाँ पे आंसर की प्रोवाइड नहीं करवा पा रही हूँ। तो इसलिए आप इन क्वेश्चंस को यदि नहीं बुक में मिल रहा है, वैसे तो आपको पता होगा कि ये किस यूनिट से आए, लेकिन यदि नहीं मिल पा रहा है तो आप इनको जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए और गूगल कर सकते हैं। गूगल करके यदि इनमें से यदि आपने तैयारी की है तो आपके कुछ ही क्वेश्चन छूटे होंगे, कुछ ही क्वेश्चन हैं तो उनको आप गूगल पे पढ़ लेंगे। और यदि इनमें से ज़्यादा क्वेश्चन हैं तो फिर आप देख लीजिए गूगल पे आप जितना पढ़ पा रहे हैं आसान भाषा में उसको तैयार करके चाहिए। प्रश्न क्रमांक पाँच है, एक ग्राम भार में इलेक्ट्रॉनिक की जो संख्या उसका आपको परिकलन करना है। फिर सेकंड वाला क्वेश्चन है, हुंड के नियम को अधिकतम बहुलता का नियम क्यों कहते हैं? हुंड का नियम बहुत इंपॉर्टेंट है, अक्सर इससे प्रश्न पूछे जाते हैं। फिर है यहाँ पे नाइट्रोजन की आयनन एंथैल्पी ऑक्सीजन से ज़्यादा होती है क्यों? उसके अथवा में है अफवाहू का सिद्धांत क्या है? फिर है प्रश्न क्रमांक आपका सात, परमाणु आकार से आप क्या समझते हैं, समस्थानिक किसे कहते हैं? छोटे छोटे परिभाषा वाले यहाँ पे प्रश्न थे। उसके बाद है प्रश्न क्रमांक आठ, एक ही वर्ग में उपस्थित तत्व के भौतिक और रासायनिक गुण समान क्यों होते हैं? इसका आपको कारण देना है। रेडॉक्स अभिक्रियाओं से आप क्या समझते हैं? फिर है अपचायक को परिभाषित कीजिए और ऑक्सीकारक क्या है, ठीक है। फिर है प्रश्न क्रमांक दस, निम्नलिखित यौगिकों के आबंध रेखा सूत्र लिखिए। आइसोप्रोपिल अल्कोहल, उसके बाद two three dash di methyl butyl, ये भी हमेशा पूछे जाते हैं तो ये भी आपके तैयार होने चाहिए। फिर इलेक्ट्रोस्नेही और नाभिक स्नेही क्या है। उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, देखेंगे प्रश्न क्रमांक ग्यारह, पाउली का अपवर्जन सिद्धांत के उदाहरण सहित इसको आपको समझाना है। हुंड का नियम को भी उदाहरण सहित समझाना है। उसके बाद देखेंगे हम तो प्रकाश विद्युत प्रभाव क्या है और उसके अथवा में है हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता सिद्धांत क्या है, ये आपको बताना है, ठीक है। अब उसके बाद देखेंगे प्रश्न क्रमांक तेरह क्या कहता है, इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत के आधार पर ऑक्सीकरण तथा अपचयन को समझाना है। उसके बाद यहाँ पे है इलेक्ट्रो विभव क्या है, यह सेल विभव से किस प्रकार भिन्न है, आपको बताना है। फिर है यहाँ पे वियोजन अभिक्रिया से आप क्या समझते हैं, ये आपको यहाँ पे बताना है। फिर है इसके अथवा में असमानुपातन अभिक्रिया क्या है, ये आपको बताना है। फिर उसके बाद प्रश्न क्रमांक पंद्रह है, मेंडलीफ की आवर्त सारणी की आपको नियम यहाँ पे बताना है और अथवा में है डी ब्लॉक के तत्व के सामान्य लक्षण लिखना है। फिर हम आगे बढ़ेंगे, देखेंगे यहाँ पे V S E P R सिद्धांत क्या है और प्रे, प्रेरणिक प्रभाव क्या है समझाइए, इसके तीन अनुप्रयोग भी आपको यहाँ पे लिखना है। फिर है कार्बोकेटायन संरच की जो संरचना है उसको आपको समझाना है और इसके अथवा में है प्रेरणिक प्रभाव और इलेक्ट्रोमेरिक प्रभाव में अंतर लिखना है। कोई भी अंतर हो उसको चार ज़रूर कीजिए, क्योंकि हो सकता है आप दो अंतर करें और चार नंबर में पूछ लिया जाए। फिर है प्रश्न क्रमांक यहाँ पे अठारह, अति युग्मन प्रभाव को उदाहरण सहित समझाना है, स्पष्ट करना है। इलेक्ट्रोमेरिक प्रभाव क्या है, प्लस सी और माइनस सी प्रभाव स्पष्ट कीजिए। फिर है प्रश्न क्रमांक उन्नीस, अभिक्रिया मध्यवर्ती क्या है, कार्बोकेटायन के प्रकार और तुलनात्मक स्थायित्व स्पष्ट कीजिए। टिप्पणी लिखना है इसके अथवा में कार कार्बेनियन और दूसरा है मुक्त मूलक। ठीक है, तो यहाँ पे आपका जो मॉडल पेपर था वो ख़त्म हो गया है, क्योंकि आपकी chemistry में आपके प्रैक्टिकल के भी जो मा, मतलब मार्क्स रहते हैं वो जुड़ते हैं। तो उन्नीस क्वेश्चन का ही आपका जो ब्लूप्रिंट था वो था, तो उसके अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे बता दी हैं क्वेश्चंस। अब आप इस वीडियो में जो क्वेश्चंस हैं उनके अलावा भी अच्छे से पढ़ाई करके जाइए, और मैं आपको ये बार-बार बोल रही हूँ कि आप बाद में ये ना कहें कि इसमें से कुछ नहीं आया और हम कुछ पढ़ के नहीं गए। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.